नमस्ते दोस्तों, FUNDA MEDICAL में आपका स्वागत है और आज हम देखने वाले हैं 25% dextrose के बारे में। तो दोस्तों 25% dextrose ये जो ड्रग है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और hypoglycemia ये जो इमरजेंसी कंडीशन है उसमें यूज होने वाला ड्रग है। तो दोस्तों चलिए, तो दोस्तों ये जो 25% dextrose है ये हमें तीन फॉर्म में मिलता है। एक तो 25 ml की एम्प्यूल में मिलता है, या फिर 100 ml की ग्लास की या फिर प्लास्टिक की आईवी की बोतल में मिलता है, या फिर 500 ml की प्लास्टिक के बोतल में मिलता है। लेकिन मोस्ट कॉमनली जो यूज होता है वो ये 100 ml वाला ही यूज होता है। तो ये जो 100 ml का जो प्लास्टिक का बॉटल है उसमें हमें एक बॉटल में 25 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज उसमें हमें मिलता है। तो अभी ये जो 25% dextrose है इसकी यूजेस क्या है? तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज जो है कि it is used in the correction of hypoglycemia. तो दोस्तों जब भी पेशेंट उसके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बहुत कम हो जाती है तो ये बहुत ही एक इमरजेंसी कंडीशन हो जाती है, क्योंकि थोड़ी देर के लिए भी अगर ब्रेन तक ग्लूकोज नहीं पहुंचा तो ये जो पेशेंट है ये कोमा में जा सकता है। तो ऐसे टाइप का जो सीवियर hypoglycemia है उसे हमें रैपिड ट्रीटमेंट करने की जरूरत रहती है। बहुत ही जल्दी से जल्दी उसके ब्लड की जो ग्लूकोज लेवल है वो हमें नॉर्मल लेवल तक लाना बहुत जरूरी रहता है। तो ऐसे कंडीशन में फिर हम 25% dextrose यूज करते हैं। इसका दूसरा यूज है in the treatment of hyperkalemia. जब भी पोटेशियम लेवल बढ़ जाती है तो हमें पता है कि पोटेशियम जो है ये एक इंट्रासेलुलर आयन है, लेकिन अगर ब्लड में इसकी लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो बहुत ज़्यादा अलग अलग टाइप के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, खासकर हार्ट के ऊपर। तो इसकी एक जो ट्रीटमेंट है उसमें हम इंसुलिन यूज़ करते हैं। तो ये जो इंसुलिन है ये क्या करता है कि ये जो पोटेशियम है ब्लड में उसको सेल के अंदर धकेल देता है। लेकिन हमने वैसे ही पेशेंट को इंसुलिन दिया तो hypoglycemia हो जाएगा, तो इसलिए हम ये इंसुलिन फिर पेशेंट को dextrose के साथ देते हैं। तो ये जो 100 ml का एक जो प्लास्टिक का बॉटल है उसमें हम 10 यूनिट रेगुलर इंसुलिन डालते हैं और फिर ये जो 100 ml की बॉटल है ये हम धीरे धीरे आधे से एक घंटे में पेशेंट को देते हैं। तीसरा इसका जो यूज है कि to provide nutrition for patients on maintenance fluids. जो पेशेंट मेंटेनेंस फ्लूइड्स पे है, जैसे प्री ऑपरेटिव स्टेट में या फिर पोस्ट ऑपरेटिव जो पेशेंट्स है, ये जो मेंटेनेंस फ्लूइड्स पे जो पेशेंट है उनको कैलोरीज प्रोवाइड करने के लिए भी 25% dextrose का यूज होता है। जनरली तो हम ऐसे जो पेशेंट्स है इनमें 5% dextrose यूज करते हैं, लेकिन वो पेशेंट जिनमें हमें ज़्यादा फ्लूइड नहीं देना है, जैसे कार्डियक फेल्यूर के पेशेंट्स है या फिर रीनल फेल्यूर के पेशेंट्स है, लेकिन जिनको हमें कैलोरीज तो प्रोवाइड करनी है, तो ऐसे पेशेंट्स को हम फिर 25% dextrose 100 ml वाला यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है। तो पहला जो कॉन्ट्राइंडिकेशन है वो है डिहाइड्रेटेड पेशेंट। अब जब भी हम पेशेंट को 25% dextrose देते हैं तो उसके ब्लड में जो ग्लूकोज की लेवल है वो बहुत रैपिडली बढ़ जाती है। उससे होता यह है कि उसके यूरिन में फिर ये ग्लूकोज जाना शुरू हो जाता है, यानी ग्लाइकोज यूरिया होता है, और ये ग्लूकोज के साथ साथ फिर जो बॉडी का वाटर है वो भी जाना शुरू हो जाता है, यानी यूरिन आउटपुट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जो डिहाइड्रेटेड पेशेंट है उसमें हमने अगर 25% dextrose दिया तो उसका जो यूरिन का जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा और पेशेंट और डिहाइड्रेशन में चला जाएगा। तो इसलिए डिहाइड्रेटेड पेशेंट में हम 25% dextrose नहीं यूज कर सकते। लेकिन ऐसा जो पेशेंट है जिसकी ग्लूकोज की मात्रा भी कम है तो उसमें हम फिर 5% dextrose ये यूज कर सकते हैं। इंट्राक्रैनियल हिमरेज, कोई भी जो इंट्राक्रैनियल हिमरेज का पेशेंट है उसमें कोई भी फॉर्म में हम प्लेन dextrose कंटेनिंग फ्लूइड नहीं यूज कर सकते, क्योंकि हम जब भी ये फ्लूइड देते हैं तो अल्टीमेटली बाद में ब्लड की जो टोनिसिटी है वो कम हो जाती है और इसे सेरेब्रल एडिमा होने का खतरा रहता है। इसलिए कोई भी dextrose कंटेनिंग फ्लूइड हम इंट्राक्रैनियल हिमरेज या हेड इंजरी में नहीं देते। तीसरा है डायबिटीज मेलाइटस। ऑब्वियसली जो डायबिटीज का पेशेंट है उसकी जो ब्लड लेवल है शुगर की वो पहले ही बढ़ी हुई रहती है, इसलिए ऐसे पेशेंट में हम 25% dextrose देंगे तो शुगर और बढ़ जाएगी, इसलिए ऐसे पेशेंट्स में भी हम 25% dextrose नहीं देते। चौथा है deleriem tremens. Delirium tremens यानी अल्कोहल विड्रॉल की एक सीवियर टाइप ऑफ कंडीशन है। इसमें दो चीजें रहती है, एक तो पेशेंट पहले ही डिहाइड्रेटेड रहता है, तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि डिहाइड्रेटेड पेशेंट में हम 25% dextrose नहीं यूज कर सकते, इसलिए deleriem tremens में भी हम 25% dextrose नहीं देते। दूसरा ये कारण है कि ये जो अल्कोहल वाले पेशेंट है उनमें थायमिन डिफिशियंसी रहती है और हमने अगर dextrose कंटेनिंग फ्लूइड्स रैपिडली अगर ऐसे पेशेंट्स को दिए तो ये जो पेशेंट है फिर ये वर्निकेज एनकेफेलोपैथी में जा सकता है। तो इसलिए भी हम जो dextrose कंटेनिंग फ्लूइड्स है वो देने के पहले ऐसे पेशेंट्स में हमें थायमिन का इंजेक्शन लगाना पड़ता है और dextrose कंटेनिंग फ्लूइड्स फिर हमको उसे धीरे धीरे देने पड़ते हैं। लेकिन अगर 25% dextrose हमने ये पेशेंट को दिया तो रैपिडली शुगर उसकी बढ़ जाएगी और फिर आगे के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो दोस्तों अब ये जो ड्रग है इसके साइड इफेक्ट्स क्या है? वैसे तो बहुत ज़्यादा ये ड्रग के साइड इफेक्ट्स नहीं है, लेकिन हम जब भी आईवी ये ड्रग देते हैं तो वहाँ पे लोकल स्वेलिंग हो सकती है, या क्योंकि ये ड्रग हाइपरटोनिक है तो वहाँ पे जो हम जब वेन्स में देते हैं तो वहाँ से थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस भी हो सकता है।
तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज आपको 25% dextrose क्या होता है और उसे कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, कहाँ कहाँ नहीं यूज़ कर सकते, ये आपको पता चल गया होगा। तो दोस्तों, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर अपने दोस्तों में फॉरवर्ड कीजिए और ये चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.